क्या है नाग पंचमी का महत्वर? नाग पंचमी के दिन इस विदी से करें पुजा बहुत ही शुब संयोग में मनाई जाएगी नाग पंचमी दोस्तों नाग पंचमी हिंदू धर्म का बहुत ही महत्वपूर्ण परव है वहीं धार्मिक मानिताओं के अनुसार नाग देवता को जल चड़ा कर विधी विधान से पुजा करने पर भक्तों की सबी मनोकामनाए पूरी होती है हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल सावन महिने के शुकल पक्ष की पंचमी तिथी के दिन नाग पंचमी का पर्व मनाया जाता है इस दिन कई लोग उपवास भी रखते हैं मनिता है कि नाग पंचमी के दिन उपवास और व्रत कथा का पाट करने से व्यक्ति को कई प्रकार की समस्याओं से चुटकारा मिल जाता है चलिए आपको बताते हैं नाग पंचमी के शुब मुहर्त और पूजा वीदी के बारे में 21 मिनट तक रहेगा और उसके बाद शुकल योग आरंभ होगा चलिए अब आपको बताते हैं आपको इस दिन किस विदी से पूजा करनी चाहिए शावन शुकल पक्ष की पंचमी तिथी के दिन सुबह जल्दी स्नान ध्यान करें और व्रत का संकल पले पूजा काल में एक साप चौकी पर नाग देवता का चित्र या मिट्टी से बने हुए सर्प की मूर्ती स्थापित करें उसके बाद नाग देवता को हल्दी, रोली, चावल, फूल इत्यादी अर्पित करें और फिर दूद घी वा चीनी मिला कर चड़ाए उसके बाद पूजा के अंद में नाग पंचमी वरत कथा का श्रवन करें और आर्थी के साथ पूजा संपन करें चली अब आपको बताते हैं कि नाग पंचमी का महत्व क्या है भारत के प्राचीन महाकाव्यों में से एक महाभारत में राजा जनमय जे नागों की पूरी जाती को निश्ट करने के लिए एक यग्य करते हैं ये अपने पिता राजा परिक्षित की मृत्यू का बदला लेने के लिए था जो तक्षक साप के घातक काटने का शिकार हो गए थे हालकि प्रसिद्ध रिशी आस्तिक जनमय जे को यग्य करने से रोकने और नागों के बलिदान को बचाने की कोज में निकल पड़े जिद्धनिय बली रोकी गई वह शुकल पक्ष पंचमी थी जिसे अब पूरे भारत में नाग पंचमी के रूप में मनाया जाता है कई हिंदू धर्म ग्रंथों और महाकाब्यों में साप या नाग महत पूर्ण भूमिकाने भाते हैं महाबारत, नारद पुरान, सकंद पुरान और रामायर जैसे ग्रंथों में सापों से जुड़ी कई कहानिया है एक और कहानी भगवान कृष्ण और नाग कालिया से जुड़ी है जहां कृष्ण यमुना नदी पर कालिया से लड़ते हैं और अंत में मनुश्यों को दोबारा परिशान ना करने के वादे के साथ कालिया को माफ कर देते हैं। गरुड पुराण के अनुसार नाग पंचमी पर नागों की पूजा करने से भक्त को सौभाग्य और सम्रद्धी की प्राप्ती होती है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए डॉपिक के साथ। नमस्कार।